जब चंद्रमा प्रत्वी और सूर्य के मद्दे से होकर गुजरता है उस प्रिक्रिया को सूर्य ग्रैन कहते हैं प्रत्वी से देखने पर सूर्य पूर्ण या आन्शिक रूप से चंद्रमा द्वारा आचदित होता है विज्यान की देस्टी से जब सूरिय और प्रत्वी के बीच में चंद्रमा आ जाता है तो चंद्रमा के बीछे सूरिय का बिम्ब कुछ समय के लिए ढख जाता है उसी घटना को सूर्य ग्रहन कहा जाता है सूर्य ग्रहन हमेशा अमावश्या कोई होता है सूर्य ग्रहन के दिन सूर्य और चंदर्मा के कोण ये व्यास एक समान होते हैं इस कारण चंदर्मा सूर्य को केवल कुछ मिनट तक ही अपनी छाया में ले पाता है सूर्य ग्रहन के प्रकार सूर्य ग्रहन तीन प्रकार के होते हैं पूर्ण सूर्य ग्रहन आंशिक सूर्य ग्रहन और वल्याकार सूर्य ग्रहन पूर्ण सूर्य ग्रेन उस समय होता है जब चंद्रमा प्रत्वी के काफी पास रहते हुए प्रत्वी और सूर्य के बीच में आ जाता है और चंद्रमा पूरी तरह से प्रत्वी को अपनी छाया के छेतरे में ले लेता है आंसिक सूर्य ग्रेन उस समय होता है जब चंद्रमा सूर्य और प्रत्वी के बीच में इस प्रकार आ जाता है कि सूर्य का कुछ ही भाग प्रत्वी से दिखाई नहीं देता है यानि कि चंद्रमा सूर्य के केवल कुछ भाग को ही अपनी छाया में ले पाता है वल्याकार सूर्य ग्रेन वल्याकार सूर्य ग्रेन में जब चंद्रमा प्रत्वी के काफी दूर रहते हुए प्रत्वी और सूर्य के बीच में आ जाता है यानि की चंद्रमा सूर्य को इस प्रकार से ढखता है कि सूर्य का केवल मद्य भागी छाय चेतर में आता है करता है सूरय ग्रहेंध्ध देखने में सावधानी सूर्य ग्रहेंध 주로 थे हैं। पर जुद उनको सिकाओं को नश्ट कर देती है जिनका कारिये रेटीना की सूचनाई मस्तिस तक पहुंचना होता है जिसके रेखा जाता है, रहु और केतू दोनों ही चाया ग्रह और राक्षेस गन से संबंद रहते हैं, कथा के अनुसार जब समुद्र मंथन के दोरा निकले अमरत को भगवान विश्णू मोहिनी का रूप धारन कर सबी देवताओं को पिला रहे थी तो राहू और केतु इस बात को जान गए कि भगवान विश्णू शिर्प देवताओं को ही अमरत्मान करा रहे हैं राक्षस ने चुपके से जाकर देवताओं की पंक्ती में जाकर मोहिनी के हातों से अमरत्मान कर लिया था अमरत्मान करने के दोरान चंद्रमा और सूर्य देव ने यह देख लिया था यह बात जैसे ही भगवान विश्णू को पता चली उन्होंने तुरंती अपने मोशन चक्र से राक्षस का सिर दर से अलग कर दिया तभी से राहू और के तू समय समय पर सुर्य और ुर चंद्रमा पर ग्रेहन लगाते आ रही हैं विज्यान के अनुसार सूर्य ग्रेएंTrade विज्यान के अनुसार सूर्य को एक कि खगोल ये घटना माना गया है जब चंद्रमा सूर्य और प्रत्वी के बीच आ जाता है तब ऐसी इस्तिती में सूर्य का प्रकास धरती पर नहीं पहुंच पाता और चंद्रमा सूर्य को ढख लेता है तो इस घटना को सूर्य ग्रेंड कहते हैं धन्यवाद